हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक, MK Knowledge ग्रूप में आप सभी का स्वागत है, आज इस वीडियो हम देखेंगे सेजी प्रकार का कोश्चन आया है, और किस प्रकार के कोश्चन पूछे जा रहे हैं, क्या पैटर्न का फोलो किया है, और प्रिट्वियर स्वे में पूछे गए, उन सभी कोश्चनो को भी हम बताएंगे कि सभी कोश्चन प्रिवियर स्वे में पूछे गए है, 2012 से लेकर 2020 तक जितने भी question पूछेगे हैं 2021 में कितने question का vulnerability हुआ है उन सभी question को भी हम इसमें देखने वाले हैं इसके साथ हम देखेंगे कि किस box से हम पढ़ें इसकी भी चर्चा हम करेंगे और इसके साथ हम देखेंगे कि किस प्रकार से question का pattern है कैसे पढ़ें इसके बारें भी हम analysis करेंगे और सभी का संभावित उतर क्या हो सकता है इसके बारें भी हम जानकरी लेंगे तो बात करते हैं कि दर्चन में जो रहता है इसमें आठ question पूछा जाता है दो-दो number का, 16 number का पूछ जाता है पहला question पूछा गया था कि दर्चन का क्या अर्थ है तो दर्चन का अर्थ इसमें आपको बताना था तीस सब्दों में लगबग लिखना होता है दो-number के question को तो दर्चन का अर्थ जो है chapter number 1 है दर्चन जास्त्र का ही है उसमें दर्चन का एक परिचे दिया हुआ उसमें आपने पढ़ा होगा बहुत ही असान question है कई बार इससे पूछा गया है आप इस परकार से लिख सकते हैं कि दर्चन सब्द को अंग्रेजी भासा में philosophy कहते हैं जो कि युनानी भासा के दो सब्दों से मिलकर बना है philosophy तथा sophia से ठीक है तो इसमें sophia philosophy का अर्थ है प्रेम तथा sophia का अर्थ है ज्यान इस परकार से दर्चन का पूर्ण अर्थ बनता है ज्यान से प्रेम करना मनुष्य अपने जीमन और चारों और फेले वे संसार को जानने कोई चुक होता है तो इसे ही दर्चन कहते हैं और इसमें किसी एक महान बेक्ती के quotation के द्वारा भी का सकते हैं जैसे महान दर्चनिक डॉक्टर राधा किष्णन का अनुसार दर्चन वास्तिक्ता के सोरुफी तर्क संगत खोज है यदि एक और लिख से कांट का अनुसार दर्चन ग्यान का बिज्ञान है दर्चन जो है दर्चन ग्यान का बिज्ञान है तथा अलोचना है इस प्रकार से आप लिख सकते हैं दरसन बिज्ञानों का भी बिज्ञान है कांट का नुसार इस परकार से परिभासा देंगे तो निश्ची दुरुपशे का चाहिन सर माना जाएगा स्याद वाद से आप क्या समझते हैं तो स्याद वाद आप लोग जानते होंगे स्याद वाद किसकी है तो जैन मुनी महावीर का द्वार दिये गए एक सिधान्त है का सकते हैं जैन का अनुसार प्रतेक वस्तु के अनंत गुण होते हैं मनुश्य वस्तु के एक ही गुण का ज्यान एक समय पा सकता है वस्तु के अनंत गुणों का ज्यान मुक्ती बेक्ती के द्वारा ही संबव है ठेक है मुक्त बेक्ती के द्वारा ही संबव है सधरन मनुशों के ज्य एक सिधांत भी कहते हैं पिर आया है सत्कार वाद के स्जांघ का समस्ते हैं पूछा कार्यवाद के नाम से जाना जाता है कार्य कारण सिधान्त के समोग प्रश्ण उड़ता है कि क्या कार्य की सता उपत उत्पती के पूर्व उपादान कारण में अव्यक्त रूप से मौज़ुद रहता है तो इसमें जो है सत्कारवाद सब्द परिभासा भी कर सकते हैं जिसे हम बात कर सकते हैं कि सत्कारवाद सत्कार्य और वाद में सहयुक्त होने से बना है इसलिए सत्कारवाद उस सिधान्त का नाम हुआ जो उत्पती के पूर्व कारण में हुए कारे की सता को से बिकार करता है इतना आपको लिखना था नेची तुरुप से एक अच्छा एंसर मनता फिर आता है अनेक अनेकात वाद अनेकावाद के बारे हम बात करेंगे ठेक है इ जयन जो तत्वसास्त्र है वास्तोवादी है साफिक्षत वाधिए और अनेक्षत वाधिए इसे ही अनेक्षत वाध इसेhma समलित रूपक्षे अन्यक्तावाद के संग्याthinking सभीत के गया है और जैनों के मतानुसार इस लोक में अनयक वस्तूएं है तथा इसमें प्रतेक वस्तूओं के अनंत धर्म होते हैं ठेक है इतना आपको लिखना था और लिख सकते हैं कि वस्तू का ज्यान प्रमान से होता है, तीनों काल में वस्तू में अन्यंत प्रियाय होते हैं, यह प्रियाय या तो यूगपत होते हैं, या कर्मिक होते हैं, यूगपत यानि एक काल में हरने वाले प्रियाय के गुण, इसी समलित रूप को अन्यक्तावाद का सिधानत कहा जाता है, यम किसे कहते है यह देखे योग से समंधित कोश्चन है बहुत ही ऐसा कोश्चन है यम नियम आसन प्रिणाम प्रतिहार समाधी ध्यान और सभी को आपने पड़ा होगा तो इसमें हम जानते हैं कि यम क्या होता है तो यम जो होता है वह यम नियम आसन प्रिणाम का मतलब दूसरा पैदान हो होता है जिसमें यम जो होता है यम क्या होता है योग का प्रथम अंग होता है जो बाहय और आंत्रिक जो इंद्रियों के सयम की किरिया को ही यम कहा जाता है इसमें पांच परकार से बाटा गया है आपने पड़ा होगा सत्य अहिंसा अस्तय अप्रिग्रह और ब्रह्मचर है ठी कि इसका थोड़ा सा अभी किलियर मुझे याद नहीं आ रहा है बहुत दर्शन का कारण कारे का सिधान्त बता हिए तिया भी काथन बहुत दर्शन से लिए गया है बहुत ही अच्छा का सकते हैं तो इसे एक बार पूछा था बहुत दर्शन का जो कारण कारे का सिधान्त है ज एक वस्तू के उपस्तित होने पर किसी अन्य वस्तू की उत्पती अर्थात एक के आगमन से दूसरे की उत्पती इस प्रकार्य सिधांत जो है कार्यकारन का सिधांत कहलाता है इसे ही बहुत दर्शन में प्रतित्य श्रमत्पाद का नियम भी कहा जाता है आपको यतना लिखना था या योग का पांचवा अंग होता है प्रतिहार का आयथ होता है इंद्रियों को बाहे विषयों से हटाना तथा उन्हें अपने वस्त में रखना इंद्रियां जो होती है वह सुभावत अपने विषयों की और दोड़ती हैं और योग अभ्यास के द्वारा और ध्यान के द पनवरत अभ्यास द्रिन संकल्प के द्वारा इंद्रियों का शंगरह करना अपने वस्थ में करना ही प्रतिहार कहलाता है। इतना आपको लिखना था। नेक्सम बात करने वाले समाज सास्त्र शे काफी अच्छा कोशन पुछा गया है। इसमें समाज सास्त्र का पहला ही, चेप्टर का पहला ही कोशन है, कि समाज सास्त्र को परभासित कीजिए, तो समाज सास्त्र को विभीन जो हैं, विद्वानों ने परभासित किया है, उसके अनुसार भी का सकते हैं, कि समाज सास्त्र ऐसा सास्त्र है जिसमें समाज की बारे मध्यन के जाता है समाज सास्त्र समाजिक समंधों के बारे मध्यन के जाता है समुहों का ध्यन के जाता है और किसी का नुसार यदि लिख सकते है जैसे कि महत्पूर जो इसके हुए है परवतक वाड के अनुसार समाज सास्तर समाज का विग्यान है ठीक है एक लिख सकते हैं गीडिंग के अनुसार समाज सास्तर समाज का विग्यानिक अध्यान है अपने ही अन्यत्र लिखा है ठीक है आपने ही अन्यत्र लिखा है समाज सास सब्सक्राइब करते हैं उनुड्र के सवायोग जिसका स enclosed मिलता हो जिसे लेते यह निकटा या आमने सामने समन्द pada twarna वना चाहिए समंद में स्वावहत्तला होना चाहिए लक्षों की समन्ता होने चाहिए इस प्रकार के विश्यस्ता आप लिख सकते हैं उधारन में लिख सकते हैं कि परिवार हो गया किरिणा समु पड़ो मंत्री मंडल वरताला इन सभी चीजों को इसमें लेखा जा सकता है संघर्स किसे कहते हैं अभी कोशन पुछा गया था बहुत यासान कोशन है प्रिवियर से में पुछा गया है प्रकार के कोशन इसको लिख सकते हैं कि जब कोई विक्ती या समु अपने किसी लक्ष की प्राप्ति के लिए विरोधी को लुक्सान पहुचाने या नश्ट करने तो इसे ही संघर्स के नाम से जाना जाता है एक बार मैं आपको पुनह बता रहा हूं लिखना था इसमें कि जब कोई वेक्ती या समु किसी लक्ष की प्राप्ति के लिए अपने विरोधी को नुक्सान पहुचान पहुचाता है या उसे नश्ट करता है या उसको हितु को पहुचाता है या उसके कारे में बाधा डालता है या बाठे डालने का कारे करता है तो इसे ही संघर्स के नाम से पुकारा गया है ऐसा परित्म में सकती हिंसा प्रतिकार विरोध का साहरा लिए जाता है इतनी चीजों का आपको लिखना था समाजिक प्रिवर्तन के प्रतिम सब्धिक कारख हो गया उसके साथ ही आप लिख सकते थे कि समाजिक विकाश कर्णाय के साथ सब्सक्राइब समाज्б को समल्ब करना यरजी तिस्ति से आप का स मज़ते हैं समाजी अनुसंधान कि को आपको बताना था ठीक है, तो समाजिक क्या आणो संधान के दो पहला ही प्रश्ना इसका राइट उप्सन हो जाए कि जंजाती जो परिवार होते हैं वे एक समुव में होते हैं जिसका अपना विशेष नाम होता है किसी एक विशेष जंजाती समदाय का भवोलिक बीतनर एक सुनिश्चित भुभाग होता है प्रतिक जंजातियों की अपनी कि अच्छा सिधान थे स्वतंद्रता संग्राम के पचात सोतंद्रता के पचात उन्हें 165 में भारत के प्रधान मंद्री बंडी जोहारला नहरू ने बस्तर लिखा जा सकता है कि लोगों को अपनी प्रतिभा और खासित का धार पर विकास की राव पर आगे उन्हें बढ़ाना चाहिए जमीन और जंगलों में आदिवासियों को हक देना चाहिए प्रसासन और विकास में उनके टाइलेंट को ट्रेनिव देने की बात की गई थी और उन सभी जंजातियों में विहिन गोत्र में बटा होता है गोत्र जो है कैई कूलों का समुह जाथा है माता पिताया समंधियों से मिल कर वनता है गोत्र का प्रारम परिवार के सिसी पूर्वश करते हैं ज participar इंब oh create लगया घान जैन्मरों आधी के नाम से होता है ठीक है घड़वा कला क्या है कई बार एक्जाम में प्रेवियर सेस में भी पूछा गया है तो आप लोग जानते होंगे कि धातू जिसमें धातू किस से बना होता है पीतल या कासा और मोम को ढाल कर बिभीन ठीक है धातू और मोम को ढाल कर धातू पीतल कासा और मोम को ढाल कर आकृतियों को गड़ने की जो कला है उसे घड़वा कला के नाम से जानते हैं और यह बस्तर की जाती एक घड़वा जाती है उसके नाम पर घड़वा कला पड़ा हुआ है वहां की जन जाती धातुओं जिनमें पीतल कासा और मोम को ढाल कर विभीन वस्तुओं की जो है कलाकृ करते हैं जो कि घड़वा जो इस ब्रशिद है और यह मुख्यता इसका केंद्र जो है आपका कॉंडा में मिलेगा और इसके प्रमुख अगर हम बात करें तो आप लेख सकते हैं सुख्चंध है जैदर बगेल मानिक घड़वा इस प्रकार की चीजिए आप इसमें लेख सकते ह अगर हम बात करें तो आप लिख सकते हैं कि बस्तर का जो जलपरपात के नाम आप लिख सकते हैं तामडा धुरुमर जलपरपात काके धरा जलपरपात है तीरत गड़ जल प्रपात है, टोटम क्या होता है, टोटम जो होता है वह परिवारिक सर्रचना की बात के जाता है, अगर हम बात करें टोटम की, तो यह जंजातियों में सवयक्त और बैक्तिक परिवारों की परमपरार ही है, और छती जंजाती जो होता है, वह पित्र सताकों ह होता है जिन्वे गड़ चींज जिसे हम टोटम का विश्यस महत होता है यानि की टोटम का या मतलब हुआ कि परिवार बैक्तिक रूपशे और सव्वध दोनों रूप से रहते हैं समाज की परात्मी की कई परिवार था जिसके दोबरा समाजिक मुलख आसकताओं की पूर्तिके साथ ही परिवार प्रंप्रागत कानूनि अधार विवाह के अधार पर एक परिवार करनेवान करता था इन सबी चीजों किसमें वो लेक करना था जयन दरसन के पांस सिधान ता आप लोग पंच महाबारत जानते होंगे इसका बहुत ही बड़ा था इस प्रकार से चीजों का आप असानी से लिख सकते हैं ठेक है जो इस्वर सिधी यह तू सता मुलक जो तरख है जो है एनसेल के नुसार इस्वर पूर्ड या महांतम सता है और इसकी अपैक्षा अधिक महांतम सता के लिए विचार संबव नहीं है इसवर, विश्व में काहना प्रयाप्ट नहीं है कि सभी दृष्टियों से इसके लिए है तीन जिजो का आप इसम्मिले कर सकते हैं धर्म और दरसन में क्या समन्ध रहा है इसमें आप लिख सकते हैं दोनों का समंध विश्व के मुल भुद्त अधार भुद्त प्रशनों स है थीक है इस परकार से यह दोनों एक दूसरे को इंटरल कनेक्ट होते हैं ठीक है असुन के परकार बताए था सव pref का परकार आप लिख सकते थे कि असुल दो परकार को थे प्राकरतिक हीobenाद और यहां यह क्योण करद़ ब्रकाहर मिर्तू रोग मानों के संकल्प जिसके अनुचित परयोग के फलसुरूप नेतिक असुब का जान होता है जैसे असत्य अहिंसा चोरी डगेती पाप इत्यादी असुब के अंतरगत आएंगे ठीक है लाइबनीज के अनुसार चिंद अनुकी स्रणियों के हां पर बात किया था इसके अंतरग कर सकते हैं यह भी पूछा गया है जोगी मारा गुफा के बारे में बताना है जोगी मारा गुफा जो है रामगड में इस्तित है क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क वाधियंत्रों के उधारन भी परस्तत करना था सभी जो लोग वांत्र माधर जांज गढ़वा बाजा बहुत सारे ऐसे बाजा है डफली है रागी है इन सभी वाधियंत्रों को बताना था कौन कोन गीदूं में परयूग होते हैं कि वरन करना था इंद्राकला संगित संगित की स्थापना के लिए महत्मूर्ण रुप से खैरागड के राजा उन्हों ने किया थे इस प्रकार की चीजों के इसमें वरनन करना था नेक्स्ट यहां दिये गया है बहुत दरसम के अस्टांग मार्ग द्रिष्टी संकल्प संकल्प द्रिष्टी ठीक है संक्रिष्टी और समाधी के बारे में जो अस्टांक मार्ग था तोध दर्षन का प्रीव में इस प्रकार के पूछा था इसमें थोड़ा डिटेल में लिखना होता है क्योंकि आठ नंबर का पूछा है सवसेब्दों में आपको इसको लिखना था संक्रिष्टी क्या है प्रमुक आदिवासी बिद्रों आप शुरू कर सकते हैं 1774 से लेकर यानि कि परलकोट बिद्रों परलकोट बिद्रों से लेकर उन्हें 110 तक ठेक है भूमकाल बिद्रों तक पूरा जितने भी बिद्रों हुए हैं उन सभी बिद्रों के साथ किसी एक बिद्रों पर प्रकास भी डालना थे याने डीटेल में आप किसी भी द्रोग बता देज़ेंगे परमुख तेवार सुरू कर देजिए हरेली से लेकर हरेली से जितने तेवार सुरू होते हैं सभी तेवारों को एकदम एक भाई एक लिखते जाईए पूरा आठ में आठ नमर मिलेगा नेक्स नम बा समाजी करण के प्रभासा कीजिए और इसके प्रमुख सिधानतों कई बार एक गजाम में पूछा गया है था से लेकर 2012 आप लिख सकते हैं 2020 यदि आपने उसका अच्छे से प्रेक्टिक्स किया है तो इस प्रकार को बना सकते हैं फिर पूचा गया था का अचारे संकर का तक जितने भी आभुसन हैं सभी आभुसनों को एदम चीत्रे के साथ यहां पर बनाना है